तस्वीरों में दिख रहा ये दहेज और बारात का खाना उस शादी की गवाह है जहां पर दुल्हन अपने दूल्हे का इंतजार करती रही, लेकिन उसकी डोली नहीं उठी, क्योंकि दहेज के लालची ससुराल वालों को ये दहेज कम लगा और वरमाला के दौरान सोने की चेन नहीं मिली, लिहाजा दहेज के लालची ससुराल वाले बिना शादी के ही चले गए। हाथों में मेहंदी लगाए बैठी ये दुल्हन बिना पिता के बच्ची है, जिसने गरियाबंद पुलिस में मुलाकात कर अपना आवेदन सौंपा है। आवेदन में दहेज कम होने के चलते दूल्हा और उसके परिजनों के द्वारा बारात बिन शादी के वापस ले जाने के बात कहते हुए दूल्हे के परिजनों पर कार्रवाई की गुहार लगाई है। ये मामला सिटी कोतवाली थाना गरियाबंद के रावण भाटा डांग बंगला का है।
कल मेरी मतलब शादी थी और दहेज का सामान देखे अंदर में कम था, इसीलिए मतलब बारात वापस कर दिए और मेरे को चार लोगों के सामने बेइज्जत करके बारात को वापस ले गए। पूरे समाज वालों के सामने, जितने लोग आए थे ना सबके सामने, और उनके ऊपर हाथ भी उठाए थे, औकात नहीं है शादी करने का, भिखारी हो, ये सब बोल के। थाना गए थे हम लोग का रात को।
क्या बात हुई?
वहाँ उन लोग मतलब आवेदन दिए थे तो बोले कि मतलब अभी आवेदन लिख दे रहे हैं, जो होगा मतलब सुबह होगा ऐसे करके। फिर हम सुबह को एसपी कार्यालय गए थे।
एसपी साहब क्या बोले?
वो कार्रवाई कर रहे हैं, कल लड़के को बुलाएंगे करके बोले हैं।
दुल्हन की मां और दुल्हन का रो रो कर बुरा हाल है। कुलदीप परिवार में 2 दिन पहले शादी का आयोजन था। बारात Chhattisgarh के बालोद जिले के रहने वाले दूल्हा अनिल गंधर्व के परिजन बारात लेकर पहुंचे थे। निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार शाम को गाजे बाजे के साथ बारात निकली। दूल्हे के परिजन काफी नाचते गाते विवाह स्थल तक पहुंचे थे, लेकिन शादी के पहले बारात स्वागत को लेकर विवाद और फिर बाद में वरमाला के समय हल्के फुल्के कम कीमत के वरमाला की बात कहते हुए सोने की चेन और अन्य दहेज के सामान की मांग करते हुए विवाद बढ़ता गया और आखिर में बारात देर रात वापस चली गई।
फिर वरमाला डारे के समय ना लड़का जो दूल्हा है अनिल टांडिया और पिता गंगाधर टांडिया, तो बोली से कि 10 रुपया के हार लते पहनात है, तुम्हार औकात का है और भिखारी खानदान से हो और करके बोली से। और ऊपर बाद फिर ना खाना वाना खिलाए के बाद फिर लड़का दहेज वहेज के सामान ला देखी से और यहाँ तो कम दिखाई देत हे दहेज है। और वरमाला पहराए के समय भी सोना के चैन नहीं पहरात हो और 10 रुपया के हार ला पहनात हो, ऐसे करके कि दहेज के नाम से ही ज़्यादा प्रताड़ित करे।
हालांकि दुल्हन और उसके परिजन इस घटना की शिकायत रात में ही गरियाबंद पुलिस थाने में दी थी और दोपहर में गरियाबंद के पुलिस अधीक्षक से मिलकर लिखित में आवेदन देते हुए कार्रवाई की मांग की।
ये थाना Gariaband क्षेत्र का मामला है। थाना Gariaband में बीती रात एक बारात दल्लीराजहरा से आई हुई थी और विवाह पूर्व ही वर पक्ष और वधु पक्ष के बीच किसी बात को लेकर विवाद हुआ है, जिस पर से शादी बीच में ही टूट गई और शादी नहीं हो पाई, जिससे दुखी होकर वधु पक्ष ने जो है थाना कोतवाली में आवेदन दिया है, जिसकी जांच अभी की जा रही है। जांच में जो भी तथ्य सामने आएंगे उसके आधार पर अग्रिम वैधानिक कार्रवाई की जाएगी।
सर, एक बात आ रही है, उन्होंने आरोप लगाया कि दहेज प्रताड़ना के चलते उन्होंने छोड़ दिया, कम दहेज मिलने के चलते।
इसकी भी अभी जांच की जा रही है। जांच के बाद ही सब चीज़ क्लियर हो पाएगा, उसके आधार पर फिर कार्रवाई की जाएगी।
पुलिस अधीक्षक ने भी तत्काल कार्रवाई का निर्देश दिया है। इस संबंध में अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक से बात करने पर वो कहते हैं कि शिकायत आवेदन प्राप्त हुआ है तो जांच जारी है।